Welcome back to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो में फ्रंट ओपन में Dori Piping और गले में Dori Piping लगाना सीखेंगे। फ्रंट ओपन में Dori Piping और गले में Dori Piping लगाना बहुत ही आसान है, आपने वीडियो को पूरा देखना है। बिना टाइम ज़ाया किया चलते हैं वीडियो की तरफ। ये आप देख सकते हैं फ्रंट ओपन कमीज़ कटिंग हो चुकी है। यहाँ पर इसके फ्रंट में भी piping करेंगे और गोल गले में भी piping करेंगे, Dori Piping. यहाँ पर Dori Piping के लिए हमारे पास ये कपड़ा है कॉटन का। इस कॉटन के कपड़े के किनारे वाली साइड से हम पट्टियाँ कटिंग करेंगे, यानी कि सीधी पट्टियाँ कटिंग करेंगे। यहाँ पर कपड़े को फोल्ड करके रखेंगे और कपड़े को आयरन के साथ सीधा कर लेंगे। कपड़े के किनारे वाली साइड को हम कटिंग कर लेंगे। अभी यहाँ पर दो दो इंच की चौड़ी पट्टियों के लिए निशान लगा लेंगे। चार से पाँच पट्टियों के लिए हम यहाँ पर निशान लगा के पट्टियाँ कटिंग कर लेंगे। piping की पट्टियाँ कटिंग करने के बाद यहाँ पर हम इनको आपस में ज्वाइन कर लेंगे सिलाई के साथ। इनको जोड़ लगा के तकरीबन हम पाँच गज़ की एक ही पट्टी तैयार कर लेंगे। पट्टियों को आपस में सिलाई लगाने के बाद इस तरह हम जोड़ को हाथ की मदद से फिनिशिंग दे देंगे। इस तरह जोड़ फिनिशिंग के साथ आ जाएगा। अभी हम यहाँ पर फ्रंट के ऊपर Dori Piping कर लेंगे दोनों पीस पर। ये Dori Piping की पट्टी तैयार है। अभी हम यहाँ पर इसके अंदर डोरी रखेंगे आधा इंच के दबाव पर और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके यहाँ पर रख के डोरी के साथ साथ सिलाई लगा लेंगे। Dori Piping लगाने के लिए हमने सिंगल फुट का इस्तेमाल किया, आप देख सकते हैं। इस सिंगल फुट के साथ Dori Piping बहुत ही फिनिशिंग के साथ आती है, आप देख सकते हैं। Dori Piping के ऊपर सिलाई नहीं आनी, Dori Piping के बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगाएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Taimoor Tariq stitch को सब्सक्राइब करें, ताकि जब भी हम इस तरह की stitching आइडियाज़ की वीडियोस अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। जी तो यहाँ पर फ्रंट ओपन की एक साइड पे हमारी Dori Piping सिलाई लग चुकी है, आप देख सकते हैं। सेम इसी तरह फ्रंट ओपन की दूसरी साइड पर भी हम Dori Piping की सिलाई लगाएंगे।
जी तो देख सकते हैं हमारी Dori Piping सिलाई लग रही है बहुत ही फिनिशिंग के साथ। इसके साथ ही फ्रंट ओपन की दूसरी साइड पर हमारी Dori Piping की सिलाई लग चुकी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम सिलाई को निकाल लेंगे और पाइपिंग को कट कर लेंगे। फ्रंट ओपन की Dori Piping सिलाई लग चुकी है फिनिशिंग के साथ। अभी हम इस Dori Piping पट्टी को आयरन कर लेंगे। पहले पट्टी वाली साइड पर आयरन करेंगे। फ्रंट ओपन की पूरी पट्टी वाली साइड को आयरन करके फिर इसकी फिनिशिंग साइड पर भी आयरन करेंगे। इस तरह आप देख सकते हैं बारीक बारीक बहुत ही प्यारी लग रही है पाइपिंग जो है फ्रंट ओपन पर। पर पाइपिंग पट्टी को एक इंच चौड़ा रखते हुए बाकी पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। अभी हम पट्टी को फोल्ड करते हुए आयरन करते जाएंगे। जी तो दोनों साइड की फ्रंट ओपन पाइपिंग पट्टी हमारी आयरन हो चुकी है फिनिशिंग के साथ। अभी यहाँ पर तुरपाई भी कर सकते हैं, सिलाई भी लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। Dori Piping पट्टी को आयरन के साथ फोल्ड करके हमारी सिलाई जो है बहुत ही आसानी से लग रही है और फिनिशिंग साइड भी अच्छी आ रही है। फ्रंट ओपन में Dori Piping हमारी बहुत ही प्यारी लगने वाली है। आपने वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना, वीडियो आपने पूरी देखनी है। फ्रंट ओपन की एक साइड की Dori Piping पट्टी की सिलाई लग चुकी है, यहाँ पर हम दूसरी साइड की भी सिलाई लगा लेंगे। जी तो इसके साथ ही फ्रंट ओपन की दोनों साइड पर Dori Piping लग चुकी है। इस तरह फ्रंट ओपन की Dori Piping आई है, आप देख सकते हैं। अभी हम दोनों पीस को आपस में मिलाकर यहाँ पर सीधा रखेंगे। ऊपर गोल गले को बराबर करते हुए नीचे से हम यहाँ पर इसके कट का निशान लगा लेंगे। कट हम इसका ग्यारह इंच पर रखने वाले हैं, ग्यारह इंच का ओपन छोड़ेंगे। ग्यारह इंच का कट ओपन छोड़ते हुए यहाँ पर निशान लगा लेंगे। फ्रंट ओपन का निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम पाइपिंग वाले कपड़े से एक इंच की चौड़ी पट्टी बना लेंगे। यहाँ पर हम इस एक इंच की चौड़ी पट्टी को कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद इसको अंदर की तरफ हाफ इंच का फोल्ड करेंगे। अभी इस रफ कपड़े की पट्टी को इस निशान के नीचे रखेंगे, बिल्कुल इसको नीचे रख के पाइपिंग के बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगाएंगे। नीचे पट्टी रखते हुए इस तरह हम पाइपिंग के साथ साथ फिनिशिंग में सिलाई लगाते जाएंगे।
एक फ्रंट ओपन साइड से हमारी piping के साथ पट्टी अटैच हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अभी हम फ्रंट ओपन की दूसरी साइड को यहीं से स्टार्ट करेंगे। इसके ऊपर रखकर इसकी भी piping के साथ साथ सिलाई लगाते जाएंगे। गले को ऊपर से बराबर रखते हुए हम इस piping के साथ साथ सिलाई लगाते जाएंगे और फ्रंट ओपन को बंद करते जाएंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा फ्रंट ओपन जो है piping के साथ बंद हो रहा है। इस तरह नीचे कट वाला निशान तक हम सिलाई लगाते जाएंगे। ये सिलाई हमारी लग चुकी है और फ्रंट ओपन हमारा जो है वो बंद हो चुका है। यहाँ पर हम सिलाई को निकाल लेंगे और फिर से इसको अच्छी तरह आयरन कर लेंगे। जी तो आप देख सकते हैं नीचे कट रखते हुए ऊपर हमारा ओपन जो था वो बंद हो चुका है। अभी हम गले में Dori Piping कर लेंगे। गोल गले में Dori Piping करने के लिए यहाँ पर हम उरेब में निशान लगा लेंगे। कपड़े को उरेब में निशान लगाने के बाद डेढ़ इंच की चौड़ी पट्टी कटिंग कर लेंगे। जी तो डेढ़ इंच की उरेब पट्टी कटिंग हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अभी हम इसके एक साइड पे डोरी को रखेंगे और यहाँ पर फोल्ड करके डोरी के साथ साथ सिलाई लगाएंगे। जी तो डेढ़ इंच की उरेब पट्टी में डोरी रखते हुए सिलाई लग चुकी है। इस दूसरी साइड को फोल्ड करते हुए इस पट्टी को आधे इंच चौड़ा रखते हुए इस साइड से हम किनारे की सिलाई लगा लेंगे। जी तो गले में Dori Piping लगाने के लिए ये बहुत ही आसान तरीका है। इस तरह पहले पट्टी को तैयार कर लें। जैसे हमारी ये पट्टी तैयार हुई है गले में piping लगाने के लिए, बहुत ही सिंपल सा और आसान तरीका है। अभी हम इस Dori Piping पट्टी को गले के ऊपर रखेंगे और डोरी के साथ साथ सिलाई लगाते जाएंगे। ये आप देख सकते हैं कपड़े में काफ़ी ढीलापन है, तो इसको हम ढीला ढीला रखते हुए piping को ऊपर से हल्का सा खींचते हुए सिलाई लगाते जाएंगे। अगर हम नीचे वाले गले को खींचेंगे तो हमारा गला कभी भी अपनी जगह पर नहीं बैठेगा। इस तरह गोल गले में Dori Piping लगाने का ये बेस्ट तरीका है, आप भी इस तरह लगा सकते हैं। जी तो यहाँ पर सिलाई निकाल लेंगे और piping को कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं एक जैसा दबाव रख के हमने गोल गले में piping लगाई है।
और इस तरह हमारी फिनिशिंग के साथ piping आई है। अभी हम इस गोल गले को piping बिठाते हुए आयरन कर लेंगे। यहाँ पर हमने पहले वाटर स्प्रे कर लिया। वाटर स्प्रे करने के बाद आयरन के साथ इसको गोलाई में बिठाते जाएंगे। ये piping के लिए हमने उरेब पट्टी कटिंग की थी, तो इसके लिए हमें मुश्किल नहीं होने वाली, आसानी से बैठ जाएगी। जी तो आप देख सकते हैं गोलाई में piping पट्टी बैठ चुकी है आसानी के साथ और बहुत ही सफाई के साथ piping लग चुकी है। यहाँ पर हम गले में तुरपाई कर लेंगे और सामने हम शो बटन लगा लेंगे। जी तो बटन लगाने के बाद, आयरन करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी इस तरह फिनिशिंग के साथ piping आई है फ्रंट ओपन में। बटन भी हमारे लग चुके हैं, बहुत ही प्यारे लग रही है ये फ्रंट ओपन कमीज़। मुझे पूरी उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें। मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।